Movie के स्टार्ट होते ही हम देखते हैं कि एक औरत के घर एक बहुत ही प्यारा बच्चा पैदा होता है। वो उसका नाम hercules रखती है। उस वक्त के लोग एक राजा की पूजा करते थे जिसे वो अपना गॉड कहते थे और उसका नाम था ज़्यूस। ये बेबी भी ज़्यूस का ही दिखाया गया है। ज़्यूस की वाइफ यानी रानी को जब ये पता चलता है कि ये बेबी ज़्यूस का है, वो भी किसी इंसान से। अब यहाँ hercules कुछ बड़ा हो चुका था, लेकिन वो उसे मारना चाहती थी, इसीलिए वो दो सांपों को उसे मारने के लिए भेजती है। क्योंकि hercules ज़्यूस का बेटा था, इसीलिए वो उसकी तरह पावरफुल था। वो दोनों सांपों को अपने पास आने से पहले ही मार देता है। हम देखते हैं कि hercules अब काफ़ी बड़ा हो चुका है। वहाँ के राजा उसे कुछ टास्क देते हैं। hercules इन टास्क से तो डरने वाला ना था, इसीलिए वो एक एक करके उनका मुकाबला करने लगता है और टास्क पूरा करने लगता है। सबसे पहले तो वो एक अजीब से क्रिएचर से लड़ता है और टास्क जीत जाता है। उसके बाद वो कई जानवरों से लड़ता है और उन्हें हरा देता है। लेकिन एक दिन उसके सामने एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग शेर आ जाता है। उस पर कोई भी तीर असर नहीं कर रहा था, लेकिन hercules उसे अपनी ताकत से मार देता है। फिर हमें एक जगह दिखाई जाती है जहां पर कुछ लोगों ने एक लड़के को पूरी तरह बांधा था और ये लड़का कोई और नहीं hercules का भांजा था। तभी hercules वहां आ जाता है और उन तमाम लोगों को मारकर अपने भांजे को बचा लेता है। हम देखते हैं कि hercules एक जगह बैठा हुआ था। तभी वहां पर दूसरे मुल्क के राजा की बेटी आती है। वो उससे कहती है कि हमें तुम्हारी ज़रूरत है। वो उसे बताती है कि हमारे खास लोगों ने ही हमारे साथ धोखा किया है, जिसकी वजह से हर तरफ लड़ाइयाँ हो रही हैं, जिसकी वजह से लोग मारे जा रहे हैं। वहाँ बैठा एक आदमी उससे कहता है कि बीबी अभी हमारे पास वक्त नहीं है, लेकिन अगर तुम ज़्यादा पैसे ऑफर करती हो तो हम ज़रूर आ सकते हैं। तब वो राजकुमारी उनसे कहती है कि जंग लड़ना तो काफ़ी बहादुरी का काम है। तब hercules उससे कहता है हमें हथियार लेने के लिए तो पैसे भी चाहिए। तब राजकुमारी उनसे कहती है कि मेरे बाबा यानी राजा काफ़ी ज़्यादा अमीर हैं, तो वो तुम्हें बहुत सारा सोना दे सकते हैं। तब hercules मान जाता है। उसके साथ उसके मुल्क आ जाता है जहाँ पर बहुत बड़ा स्टैचू लगा हुआ था, वो भी ज़्यूस की वाइफ का था। तो राजकुमारी hercules को बताती है कि ये 5 साल में बना। यहाँ पर कोई भी यकीन नहीं कर रहा था कि ये वाकई ज़्यूस का बेटा है, लेकिन राजकुमारी के बेटे के लिए तो hercules किसी हीरो की तरह था। राजा उसे बताता है कि मेरे खास बंदे ने हमसे बगावत की है, जिसकी वजह से पूरे मुल्क में लड़ाइयाँ चल रही हैं। इसके लिए हमें तुम्हारी ज़रूरत है ताकि हम सब कुछ ठीक कर सके। वो उसे ये भी बताता है कि वो कोई आम इंसान नहीं बल्कि वो एक जादूगर है और उसे गॉड के अलावा कोई नहीं मार सकता। वो उसे ये भी बताता है कि उसकी सोल्जर की टीम में एक ऐसा क्रिएचर है जो आधा घोड़ा और आधा इंसान है। hercules की टीम में जो लड़की आई थी वो उनसे कहती है कि ये क्रिएचर कहाँ रहते हैं। तब राजा का एक आदमी उन्हें बताता है कि ना तो हमने उन्हें देखा है और ना ही हमें पता है कि वो कहाँ रहते हैं।
हमने तो बस उनके बारे में सुना है। अब हमें अगले सीन में ये दिखाया जाता है कि hercules और उसके साथी यहाँ के किसानों को फाइट करना सिखा रहे थे, क्योंकि उनके पास कोई भी आर्मी फोर्स नहीं थी। hercules उन सबसे कहता है कि तुम सब एक दीवार की शक्ल में खड़े हो जाओ, और जैसे ही लोग खड़े होते हैं तभी hercules का एक आदमी भागता हुआ जाता है और वो उनकी बनाई हुई दीवार यानी शील्ड को तोड़ता हुआ अंदर भाग जाता है। तभी hercules उन तमाम लोगों से कहता है कि इतनी कमजोर दीवार, अगर इसी तरह तुम सब रहोगे तो जरूर हार जाओगे। अब hercules इन तमाम फार्मर को ट्रेन करता है। तभी हमें यह दिखाया जाता है कि कुछ लोग उनके मुल्क पर हमला करने आ रहे हैं। जब ये बात hercules को पता चलती है तो राजा को जंग करने से मना करता है, क्योंकि वो उनसे कहता है कि जंग के बाद हमारे पास कुछ भी नहीं रहेगा। लेकिन राजा उन सबसे कहता है कि हम जितनी जल्दी उन लोगों को ख़त्म करेंगे उतनी जल्दी हमारे मुल्क में सुकून हो जाएगा। रात में राजकुमारी का लड़का hercules से मिलने आता है और वो उससे कहता है कि आप मुझे बहुत अच्छे लगते हो और मैं बाद में बड़ा होकर बिल्कुल आपकी तरह बनूंगा। ये बात सुनकर hercules अपने गले से किसी जानवर के दांत से बना हुआ लॉकेट उतारकर उस बच्चे के गले में डाल देता है। वो उससे कहता है कि ये लॉकेट मैं अपने बेटे को देना चाहता था, लेकिन अब मैं ये तुम्हें दे रहा हूँ। अब सब लोग उस तरफ जा रहे थे जहाँ उन्हें दुश्मन राजा से मुकाबला करना था। रास्ते में उन्हें एक जगह कटे हुए सर लटके हुए दिखते हैं। तब राजा उन्हें बताता है कि वो हमसे पहले यहाँ पहुँच चुका है और हमें डराने के लिए यहाँ के लोगों को मार दिया है। hercules सबसे कहता है कि हम पैदल जाएंगे और सभी लोग पैदल चलने लगते हैं। तभी hercules ये नोटिस करता है कि ये डेड बॉडी आज की नहीं बल्कि कई दिन पुरानी है। ये उनके लिए एक साजिश थी, उनका ध्यान भटकाने के लिए। तभी हमें ये दिखाया जाता है कि चारों तरफ कबीले के लोग आ जाते हैं और उन पर हमला करने लगते हैं। hercules काफ़ी हैरान होता है कि हम तो इनकी मदद के लिए आए हैं, लेकिन ये तो उल्टा हमें ही घेरे हुए हैं। तभी ये पता चलता है कि दुश्मन राजा एक जादूगर था और उसने उन तमाम लोगों के दिमाग को कंट्रोल कर लिया था। तभी ये सारे कबीले के लोग hercules की टीम पर हमला कर देते हैं और उन लोगों में काफ़ी घमसान की लड़ाई होती है और hercules काफ़ी बहादुरी से उनसे मुकाबला करता है और उन तमाम लोगों को मारकर गिराता है। अब राजा काफ़ी परेशान हो जाता है क्योंकि उसके बहुत सारे सिपाही मारे गए थे। तब hercules उनसे कहता है कि मैंने तो मना किया था इस लड़ाई से, मुझे तो अभी इन्हें बहुत कुछ सिखाना है। तब राजा उसकी बात मान लेता है, लेकिन hercules अब काफ़ी परेशान रहने लगा था। वो रातों को भी जागने लगा था। वो ख्वाब देखता है कि उसकी फैमिली मर चुकी है और उसे अपने ख्वाब में तीन मुंह वाला क्रिएचर भी दिखता है। hercules के आदमियों में से एक आदमी उससे कहता है कि यहाँ आने से पहले मैंने एक ऐसे क्रिएचर से बात की जो गॉड की बातें सुनकर इंसानों तक पहुँचाती है और फ्यूचर के बारे में भी बताती है, और उन्होंने तुम्हारे बारे में ये कहा है कि तुम्हें अपना इनकम्प्लीट काम पूरा करना होगा। क्योंकि hercules काफ़ी परेशान था इसलिए इस बात पर इतना ध्यान नहीं देता है। hercules की एक बीवी और 3 बच्चे थे।
और उन्हें मार दिया गया था और उसका कसूरवार उसे ठहराया गया था और उसी वजह से उसे अपने मुल्क से भी निकाल दिया गया था। जहां दूसरी तरफ ये लोग दुश्मन राजा की तरफ पहुंच जाते हैं। देखने में तो ऐसा लग रहा था कि जिन फार्मर को hercules ने ट्रेन किया है वो फार्मर की फौज ज़्यादा देर तक टिक नहीं पाएगी, लेकिन खुशकिस्मती से ये लोग जंग जीत जाते हैं। तभी दुश्मन राजा काफ़ी तेज़ी के साथ hercules की तरफ बढ़ता है, लेकिन hercules फ़ौरन उसका घोड़ा गिराकर उसे कैद कर लेता है। कैद करने के बाद वो उसे राजा के पास ले जाता है। तब दुश्मन राजा उससे कहता है कि तुमने मुझे बिला वजह कैद किया है, मैंने तुम्हारे मुल्क का कुछ नहीं बिगाड़ा। तब hercules उसे कहता है कि अगर तुमने नहीं किया तो किसने किया। तब दुश्मन राजा उससे कहता है तुम खुद सोचो, जिस राजा के लिए लड़ रहे हो अगर वो इतना ही अच्छा और ताकतवर है तो उसकी फौज उसके साथ क्यों नहीं है और उसे तुम्हारी क्यों ज़रूरत है। तुम जिसके लिए लड़ रहे हो वो एक अच्छा इंसान नहीं है। रात में जंग जीतने की खुशी में एक इवेंट रखा गया था जिसमें राजा के सर पर एक ताज रखा जाता है, क्योंकि उसने हर जगह कब्जा जो कर लिया था। वहीं पर उसका दुश्मन राजा भी बंधा हुआ था। सब उस पर हंस रहे थे, लेकिन राजा की बेटी यानी राजकुमारी जब ये सब देखती है तो उसे बिल्कुल भी ये सब अच्छा नहीं लगता। उसे दुश्मन राजा पर काफी तरस आता है। hercules ये सब कुछ देख रहा था। तब वो राजकुमारी के पास जाता है, उससे पूछता है कि दुश्मन राजा के लिए तुम्हारी आंखों में ये रहम क्यों है, जो कुछ भी सही है तुम मुझे बता दो। तब राजकुमारी उसे बताती है कि जिस मुल्क का ये दुश्मन राजा है उस मुल्क का राजा पहले मेरा हस्बैंड था, जिसे मेरे बाप ने जहर देकर मार दिया और खुद राजा बन गया है। और जिस राजा को तुम लोग कैद करके लाए हो वो मेरे हस्बैंड का खास आदमी था और इसीलिए वो मेरे बाप के खिलाफ हुआ और जंग शुरू होने लगी। वो उसे बताती है कि इस सब में तो उस दुश्मन राजा का कोई कसूर नहीं, बल्कि वो हमारा दुश्मन है भी नहीं। इस सब के पीछे मेरा बाप है और मैं अभी अपने बाप के खिलाफ कुछ नहीं बोल सकती क्योंकि मेरा एक छोटा बेटा है और वो उस वक्त मेरे बाप के कंट्रोल में है। वो उससे कहती है कि मेरे बेटे को यहाँ से ले जाओ और उसे अपनी तरह ट्रेनिंग दो। तभी वहाँ पर राजा का खास आदमी आ जाता है और hercules से कहता है कि आपको राजा ने याद किया। अब hercules राजा के पास जाता है। तब राजा उससे कहता है कि आज मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि तुमने आम इंसानों और किसानों को जंग लड़ने का तरीका सिखाकर हमें जितवा दिया और देखो आज मैं राजा हूँ और अब वो लोग दूसरे लोगों को लड़ाई करने का तरीका सिखाएंगे और आहिस्ता आहिस्ता मैं पूरी दुनिया पर कब्जा कर लूँगा और ये सब तुम्हारी वजह से हुआ। क्या तुम मेरे खास आदमी बनोगे? तब hercules ये सुनकर मना कर देता है। तब राजा उससे कहता है ठीक है, जैसी तुम्हारी मर्जी, ठीक है मैं तुम्हें सोना दे देता हूँ, उसके बाद तुम यहाँ से चले जाना और अब मैं तो राजा बन चुका हूँ, इसलिए मुझे तुम जैसे की क्या ज़रूरत है। hercules और उसके साथी अपना सोना लेकर वहाँ से निकलने लगते हैं। तभी वो देखता है कि उसके आसपास गांव के काफ़ी लोग खड़े थे और उदास थे। दरअसल वो लोग नहीं चाहते थे कि hercules यहाँ से जाए क्योंकि hercules ने उन्हें रहने के तरीके जो सिखाए थे। ये देखकर hercules अपने सोने की थैली फेंक देता है और अपने साथियों से कहता है कि मैं यहीं रहूँगा क्योंकि यहाँ के लोगों को मेरी काफ़ी ज़रूरत है। तभी hercules का एक और साथी कहता है आप क्या कर रहे हैं, हमें तो इतना सोना मिल चुका है और अब हमें यहाँ से निकलना चाहिए। hercules के बाकी साथी भी अपना सोना फेंक देते हैं और hercules के साथ हो जाते हैं।
सिवाय उस साथी के जो अपना सोना लेकर वहां से चला जाता है। अब hercules के साथी सीधा राजा के कमरे में आते हैं। तभी राजा के आदमी उन सबको घेर लेते हैं। यहाँ पर राजकुमारी और उसका बेटा भी होता है। अब यहाँ पर राजा का खास आदमी राजा से कहता है कि आपकी बेटी hercules से कह रही थी कि मेरे बेटे को अपने साथ ले जाओ। ये सुनते ही राजा राजकुमारी से उसका बेटा छीन लेता है। तभी राजा का एक आदमी hercules पर अटैक कर देता है, जिसकी वजह से hercules बेहोश हो जाता है। और जब hercules को होश आता है तो वो देखता है कि वो बड़ी बड़ी जंजीरों से बांधा गया है। तभी वहाँ पर उस मुल्क का राजा आता है जहाँ पर hercules बड़ा हुआ था और hercules ने हमेशा उसका साथ दिया और उसके लिए कई जंगें लड़ी, लेकिन यहाँ पर उसने भी धोखा दिया और वो उस बड़े राजा के साथ मिल गया और वो दोनों ने ये प्लानिंग भी कर ली कि हम दोनों मिलकर पूरी दुनिया पर कब्जा कर लेंगे। और वो उनके साथ 3 भेड़िए भी लाया था और उनकी आवाज़ बिल्कुल वैसी थी जैसा कि उसने अपने ख्वाब में सुना था। वो सोचता है कि जब भी मेरी बीवी और बच्चों की मौत हुई तब भी मुझे ऐसी ही आवाज़ें आई थी, इसका मतलब इनके पीछे भी इन्हीं लोगों का हाथ है। hercules उनसे पूछता है कि आखिर तुम्हारा ऐसा करने के पीछे वजह क्या थी। तभी उस मुल्क का राजा जहां hercules बड़ा हुआ था वो hercules से कहता है, मूल का राजा हम थे, लेकिन तुम्हारे कारनामे और बहादुरी की वजह से लोग तुम्हारा नाम लेते थे और हमारे पास इसके अलावा और कोई चारा नहीं था और हम तुम्हें मार भी नहीं सकते थे और हमने सारा इल्जाम तुम पर इसीलिए लगाया ताकि उस मुल्क के लोग तुमसे नफरत करने लग जाएं और सिर्फ हमारा नाम ले। ये सुनकर hercules को काफी गुस्सा आता है, लेकिन जंजीरों से बंधा होने के कारण वो हिल नहीं पाता। और अब वो बड़ा राजा एक एक करके सबको मारने का प्लान कर रहा था और सबसे पहले वो अपनी ही बेटी को मारने लगता है। ये देखकर hercules काफी घबरा जाता है। तब उसका साथी कहता है कि तुम खुद को आजाद कर सकते हो, अगर तुम हिम्मत हार जाओगे तो हमारा क्या होगा। ये सुनकर hercules में काफी हिम्मत आ जाती है और वो उन जंजीरों को तोड़ देता है और खुद को आजाद कर लेता है और फौरन से भागकर राजकुमारी के पास जाता है और उसे बचा लेता है। तभी वो 3 भेड़िया hercules की तरफ आ जाते हैं और उस पर अटैक कर देते हैं, लेकिन hercules काफी बहादुरी के साथ उन तीनों भेड़ियों से लड़ता है और तीनों को मार देता है। वो अपने साथियों को उस राजा से जिसको ये लोग दुश्मन समझ रहे थे आजाद कर देता है और अब वो दोनों बड़े राजा वहां से भागने लगते हैं। लेकिन hercules उस राजा को जिसके मुल्क में वो बड़ा हुआ था वो उसे पकड़ लेता है और वो उसे उसी के खंजर से मार देता है, बिल्कुल उसी तरह जैसे उसकी फैमिली को मारा था। उसके बाद वो अपने साथियों को लेकर महल में चला जाता है। वो देखता है कि राजा बहुत सारी फौज के साथ खड़ा है और एक आदमी ने राजकुमारी के बेटे के गले पर खंजर रखा हुआ है। तभी राजा ऑर्डर देता है कि इस बच्चे को मार दिया जाए। तभी वहां पर hercules का वो साथी जो सोना लेकर चला गया था वो आता है। वो तीर से उस आदमी को मार देता है जो उस बच्चे को मारने वाला था। वो सब उस छोटे बच्चे को बचा लेते हैं, लेकिन अब दुश्मन राजा की फौज उन पर अटैक करने लगती है। hercules बराबर से उनका मुकाबला करता है। तभी hercules के एक साथी की डेथ हो जाती है क्योंकि वो बहुत जख्मी हो चुका था। लेकिन अब वो राजा की बाकी फौज उनकी तरफ बढ़ने लगती है, लेकिन तभी hercules के साथियों ने बिल्कुल वैसी ही दीवार बनाई थी जिसको तोड़ना नामुमकिन था। तभी hercules वहां देखता है कि ज़्यूस की वाइफ का वहां पर बड़ा सा स्टैचू है। जैसे ही इस राजा के सोल्जर ऊपर की तरफ बढ़ने लगते हैं Hercules उस स्टैचू को नीचे की तरफ गिरा देता है। वहां से सब सोल्जर वापस भागने लगते हैं। जब राजा ये सब देखता है तो वो अपने सोल्जर्स पर गुस्सा करने लगता है और उन सबसे कहता है कि जाओ hercules को मार दो। लेकिन तभी वो स्टैचू आकर राजा पर गिरता है और राजा मारा जाता है। सब सोल्जर और बाकी लोग भी hercules की ये बहादुरी देखकर उसके सामने झुक जाते हैं। लोग अभी भी ये नहीं जानते थे कि ये वाकई ज़्यूस का बेटा है कि नहीं, लेकिन ये जरूरी नहीं था क्योंकि वो इतना ज्यादा बहादुर और ताकतवर था कि इस चीज ने उसे आम लोगों से काफी ज्यादा ऊपर कर दिया था। वो आम लोगों का ख्याल भी रखा करता था, इसीलिए सब लोग hercules की तारीफ करने लगते हैं। यहीं पर ये मूवी खत्म हो जाती है। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और हाँ, बेल आइकन की बटन को दबाना ना भूलें।